हिंदुस्तान के लोक तंत्र और कानून की धज्यां उड़ा करके हमारे प्रधान मंत्री कानून और समिधान के नुसार देश में सासन नहीं कर रहे कानून को समिधान को इस देश के सहीदों के सपनों को अपने पैरों तरे कुचल दिया इस विदेशी महिला ने कि अब वो चाहेगी वही हिंदुस्तान में होगा हिंदुस्तान जो है वो संसत से समिधान और कानून से नहीं दस धनपत से चलता है ये अलोगतामत्रिक तरीका है जैसेनपस से सत्ता चलाने के लिए हमने प्रधान मंत्री को गुर्षिय पर नहीं बैठाया और फिर जड़ा अगली घोशना सुनिए जैसे कोई राजा महाराजा अपने बेटे को अपना उतराधीकारी बनाने के लिए सिंगहासन सौप रहा हो मनमहन क्या कहते हैं शेख भावी प्रधान मंत्री राहुल गांधी से बेहतर कोई दूसरे नहीं हो सकते अरे राजा रानियों का जमाना लद गया अभी तुमारी मानसिक्ता बदली नहीं तुम जिसको चाहँए वो प्रधान मंत्री होगा ये लोकशाही तरीका नहीं हो सकता अब हिंदुस्तान की जंता जिसको चाहेगी वो हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री होगा